Hello guys, this is Sachin Chawan and welcome back to another video. Guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे best camera mode for street photography या हमाई street photography करते वक्त हमाई camera का कौन सा mode use करना चाहिए. तो without time waste, let's start the video. जब मैंने street photography स्टार्ट करी तो मैं manual mode यूस करता था, मुझे भी ऐसा लगता था कि जो manual mode है वो master mode है क्योंकि उसके अंदर आपको aperture, shutter और ISO अपने हिसाफ से set करना पड़ते हैं, बड़ जैसे-जैसे मेरी knowledge increase हुई street photography को लेके तब मेरे को समझ में आया कि street photography के अंदर movements बहुत ज़्यादा important है, यानि कि आपको movement miss नहीं करना है, movements बहुत ज़्यादा तेज होती है, जितनी ज़्यादा आपकी observation power होगी, उतनी easily आप movements capture कर पाऊगे, तो उसके लिए मुझे देरे-देरे समझ में आया कि हमारी street photography के लिए अब जो मैं mode use करता हूँ वो है aperture priority, 95% मलब situation में मैं aperture priority mode use करता हूँ, जिसके अंदर मैं अपना जो aperture है, वो around f11 रखता हूँ, ISO मैं around 800 रखता हूँ, जिसके हिसाब से मुझे shutter speed कम से कम 1 by 500 या 1 by 800 के around मिल जाती है, because movement बहुत fast है और मुझे अपनी shutter speed इसलिए हाई रखनी पड़ेगी, इसलिए मैं ISO थोड़ा सा increase कर लेता हूँ, ताकि मुझे aperture priority mode में एक अच्छी shutter speed मिल सके, यानि कि 1 by 500 या 1 by 800, because मुझे movement जो है, वो freeze करनी है, guys, f11 या f16 मैं इसलिए अपना aperture रखता हूँ, because मुझे अपनी photograph के अंदर, street photography के अंदर, layers करनी होती है, guys, मैं layers use करता हूँ, अपने frames के अंदर, जिसके थुरू मैं अलग-अलग story narrate करता हूँ, अपने frame के थुरू, तो मैं अपना aperture जो है, f11 या f16 रखता हूँ, जिसके वज़े से, एक मेरे को sharp photograph मिलता है, और, एक clear photograph आता है, इस ISO के आप इतने जद़ अटेंशन ना ले, because street photography के अंदर, सबसे mean है movement, आपको movement capture करना है, उस mode में, because guys, होता किया है, कि ISO का ये myth है, कि हम कम से कम ISO यूज़ करना चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं है, अब मैं ISO 800, 1600, याने कि अपनी crop body तक में, मैं ISO 4000 पर भी click कर चुका हूँ, मेरी एक series, एलाइट series, उसके अंदर का मेरा जो ISO है, वो 4000 है, maximum photograph में, because याद मुझे ऐसा लगता ही, कि मुझे क्या है, मतलब ये, आप जब भी आप print करेंगे, अपनी photograph को, तो उसमें ISO बहुत अच्छा लगता है, मतलब एक अच्छे print पर जब आप उसको देखेंगे ISO, तो ये myth निकाल दीजे कि आपको ISO 100 पे click करनी है, स्टीट के अंदर movement बहुत ज़रूरी है, तो मैं मतलब आपको recommend करूँगा, कि आप aperture priority mode यूज़ करें, वैसे आप और भी experiment कर सकते हैं, यानि मैनुवल बोड, shutter priority mode, अलगला situation में, but 95% मैं aperture priority यूज़ करता हूँ, because मेरे लिए first prefer है movement, मेरे से movement miss नहीं होनी चाहिए, मैनुवल बोड में क्या होगा, मैं ISO aperture, और shutter set करता रहाँगा, exposure की set करता रहाँगा, और movement miss हो जाएगी, मुझे movement miss नहीं करनी है, इसलिए मैं aperture priority mode यूज़ करता हूँ, और उसके अंदर मेरे setting होती है F11 या F16, ISO 800 और उसके हिसाब से shutter speed 1 by 500 या 1 by 800 मिल जाती है, मौर्णी में around 9 या 10 a.m अगर आप शूट करने हैं तो यह आपके जो setting से आपको यह यूज़ करनी चाहिए, बागे आप situation के हिसाब से अपना aperture चेंज कर सकते हैं, और ट्राय करें street में कि movements पकड़ें, camera setting यह सब तो secondary बात है बट movement जो है वो बहुत अमरले है, जरूरी है तो उसी को first prefer दें, I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इससे like करें, comment section में मुझे बताए कि मेरी वीडियो कैसी लगी, अपने दोस्तों के साथ share करें और मेरी चैनल को subscribe करना ना बोले, क्योंकि future में मैं street photography related इस तरह की वीडियो बनाता दूँगा, thank you आप सक्षिया अगी है और में करें दोस्तों के साथ